आचार श्री विद्या सागर जी महराज की प्रणा से आगरा की सेंटरल जेल में प्रारम हुआ हतकर का संचालन आईए अंदर चल के देखते हैं आपको बीस तना प्राइबास ही आपको 20 साल हो गė nós अबогод वी साल और अफ़ोग गया क्राइबस सुख्छ चैसा अब है कि अपर इंटा अच्छ लग रहा है आगे sud Life यह बहुत अच्छा काम चान पर आए है, आगे भी जो है, लोग कमाएंगे इसमें और सबूम से रहेंगे काम करके कैसा लगता आपको? अच्छा है, काम करके कैसा लगता आपको? करके काम काम करके काम कर स्थेका है कैसे लग रहा आपको यह काम कर गए अच्छा बंद्रा साल से इकाम कर रहifully हूं और इसको करने से जो है आए अच्छी नेद भी आती है हमको और को हमारा जो है आर्थिक मदद भी हो जाती है हमारी जिससे हम परवारबालों की आर्थिक मतद कर पते हैं आत्मिक सांती मिलती है काम करने से दिन बढ़िया गुजरता है हमारा जाने के बाद भी इस काम दो करने की इच्छा है सही है काम बढ़ी हो जो है इस से हमारी जो मान से जो तनाव है वह कम लहता धिन में और जो इस रात कुनिंद भी सही आती है बस और जो है अभी जो कम कम है और बढ़ाने की उच्से करें कि यह जो हटकरगा की कला है जो आप यहां सीख रहे हैं आपको कैसा लगदा सीखने में आप बहुत बढ़िया लगदा है आप यह सीख करके हम भार में से पिछे सी तरहेंगे वरोडों भी शिखाएंगे इसमें कपड़े मनता है और अब अलने कपड़ेंगे कपड़ें बनत खुश है आप इस काम से केंद्रिय कारागार आगरा पर परधान हतकरगा सेंटर द्वारा परम पूझ आचार श्री विद्या जासागर जी की प्रेंड़ा से हमारे परम आदर्डिये एडी जी मोहदे श्री बीके जैन साब के सतत प्रयासों से यहां पर इस्थापित किया गया है अभी तो यहां पर प्रिसिचल रतबंदी काम कर रहे हैं और शोटे पैमाने पर काम हो रहा है आगे चलके इसको और बढ़ाया जाएगा हमारे डियाईजी मोहदे स्री संचीन कर पार्ठी का पूर सही हो गए इसमें और इस कार में लगे बंदी जो है यहां पे सर्ट पैंट अंच गमचा तोलिया बगेरा बनाये जा रहे हैं जिससे इनको प्रिसिचल में भी मजदूरी मिलती है जिससे अपना घर पे पैसा जैंगे रहे हैं बाहर निकल ने के बाद छूटने के बाद अपने प्रियासों में लगे रहेंगे और एक छोटी काई खोल मिल भी अपने घर का बढ़ पूसर कर सकते हैं और हमारे अहां सिलाई दोग बीस थापित है अब यहा थोड़ी मसीने लगी हैं कमल मसीने लगी है आगे इसको और अब हमारे एडी जी महुदे के सत्त प्रयासों से बढ़ाया जाएगा और यहां पे हमारे इसकी सिलाई और पैकिंग भी की जाएगी